Hello friends, welcome to my YouTube channel SWG Study with Gurucools. और आज हम पढ़ने वाले हैं अबाउट शेपिंग एंड उसके साथ हम पढ़ेंगे successive approximations जो कि बहुत क्लोजली रिलेटेड है शेपिंग से। तो आइए पढ़ते हैं अबाउट शेपिंग एंड ये कैसे related about the successive approximation. Friend, जब हम शेपिंग की बात करते हैं इन साइकोलॉजी तो ये क्या है? ये एक्चुअली एक ऐसा प्रोसेस है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे कि हम वो बिहेवियर एस्टैब्लिश करते हैं या कर सकते हैं जो कि हमने पहले लर्न नहीं किया हो। मतलब जो भी हमने पहले लर्न नहीं किया है वो हम अपने बिहेवियर में एस्टैब्लिश कर सकते हैं, ला सकते हैं, या कोई भी ऐसी चीज़ जो हमने पहले परफॉर्म नहीं की है वो एक इंडिविजुअल कर सकता है या करता है, उसको हम कैसे रेफ़र करते हैं? शेपिंग। उसको हम शेपिंग बोलते हैं। तो अगर आप डिफाइन करना चाहें how to define shaping, तो shaping can also be defined as a procedure that involves reinforcing behaviour that are closer to the target behaviour which is known as a successive approximation. I know ये सब सर के ऊपर से गया होगा, बट मैं फिर भी आपको समझाती हूँ, समझाने की कोशिश करती हूँ कि शेपिंग को जब हम डिफाइन करते हैं वो इस तरीके से कि कोई भी ऐसे बिहेवियर जिसको हम रीइंफोर्स करते हैं, मोटिवेट करते हैं, रिवॉर्ड करते हैं, किस चीज़ को? उन बिहेवियर्स को, उन एटीट्यूड्स को जो कि हमारा टारगेट बिहेवियर है उससे क्लोज हो, उसको हम बोलते हैं सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन। फॉर एग्जांपल, आप एथलीट नहीं हैं बट आप एथलीट बनना चाहते हैं, तो आपका टारगेट है कि आप हंड्रेड किलोमीटर्स पर आवर की रेट से भाग सकें। तो एक दिन में तो ये काम होगा नहीं, तो आप कैसे शेप करेंगे, आप कैसे मॉडुलेट करेंगे अपने आप को? आप फर्स्ट डे स्टार्ट करेंगे फ्रॉम फाइव किलोमीटर्स पर आवर ना, फिर नेक्स्ट टेन, then fifteen, then twenty. तो जब कोई भी ऐसे टारगेट्स होते हैं और उनके क्लोजर बिहेवियर, लाइक जब आप फिफ्टी पे पहुंच जाते हैं या फिर सिक्सटी पर किलोमीटर पहुंच जाते हैं, तब आप उसको रीइंफोर्स करें, उसको मोटिवेट करें ताकि वो टारगेट क्या है हमारा हंड्रेड किलोमीटर पर आवर में पहुंच जाए, तो उसको हम बोलते हैं शेपिंग। और ये जो हम मैंने बताया कि इस रेट से भागे कि पचास, साठ, सत्तर, तो मतलब सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशंस हो रहे हैं। अप्रॉक्सीमेट मतलब अप्रॉक्सीमेटली कि नियर बाय टारगेट पहुंच रहे हैं, उसको रीइंफोर्स करना है। ये नहीं कि हम चाह हंड्रेड किलोमीटर्स पर आवर रहे हैं और जब उसकी जो नॉर्मल स्पीड थी फाइव किलोमीटर पर आवर थी फर्स्ट डे पे और वो सेकेंड डे पे टू किलोमीटर पर आवर भागने लग जाए, तो ये शेपिंग नहीं है, तो ये तो डिमोशन की साइड चला गया। तो वो सारा बिहेवियर अगर हम सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशंस में करते हैं, रीइंफोर्स करते हैं और टारगेट बिहेवियर पे पहुंच जाते हैं, तो इस पूरे प्रोसीजर को क्या कहा जाता है? शेपिंग, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट ये डेवलपमेंट रहा साइकोलॉजी में, जो कि फर्स्ट किसने दिया था? ऑफ कोर्स बी एफ स्किनर ने, जिसके लिए उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी किए। So this theory involves reinforcing behavior that are successively closer and closer to the approximation of the desired or the targeted behavior. तो कैसे होता है? सो फ्रेंड, इसके लिए क्या किया बी एफ स्किनर ने एक्सपेरिमेंट्स किए। मैंने बहुत बार आपको रैट्स के ऊपर बता रखा है। तो उन्होंने एक्चुअली क्या हुआ था, इस एक्सपेरिमेंट के पीछे एक छोटी सी स्टोरी है, मैं एक छोटा सा टाइम लूँगी ताकि इसको और इंटरेस्टिंग बना सकूँ। एक्चुअली बी एफ स्किनर को वहाँ की जो गवर्नमेंट थी उन्होंने इनको, अ, क्या बोलते हैं, कांटेक्ट किया कि वो ये वर्ल्ड वॉर सेकंड के टाइम है, तो उस टाइम जो है कंट्री एक दूसरे के ऊपर स्पाई कर रही थी एंड गवर्नमेंट ने इनको कांटेक्ट किया और उनको बोला कि ऐसे पिजन्स को, एज ए पिजन को आप स्पाई के तौर में ट्रेन करिए। तो इस पूरे प्रोसीजर को, एक्सपेरिमेंट को मैं कभी और बताऊंगी, क्योंकि आज हम शेपिंग के बाद बात कर रहे हैं, तो बताएंगे कि पिजन्स को उन्होंने कैसे लेकर एक्सपेरिमेंट किया। तो उस टाइम ये था कि यहाँ पे पिजन को जो लिया था उनका, अ, मेन जो टारगेट था वो था ये रेड लाइट, ये रेड लाइट को अपनी बीक से प्रेस करना। तो इसको पिजन को सिखाना था ये प्रेस करे, क्योंकि ये जो है रेड लाइट आप देख सकते हैं इतना सब अरेंजमेंट हो रखा है, माइक्रो स्विचेस हैं जो कि प्रिंटर से लिंक्ड हैं, पेन से लिंक्ड हैं, क्योंकि जब इसको बीक को प्रेस करेगा तो इससे बहुत सारी जो डिटेल्स है लाइक एनिमी कंट्री की या कुछ भी जो पिजन को जिस तरह से ट्रेन किया वो इसको प्रेस करके जो सिखाया गया था वो इससे प्रेस करेगा और इससे पेपर मूव करेगा, रिकॉर्ड होगा, जिससे कि ये इंफॉर्मेशन मिलिट्री पर्सनल्स को मिल सकती थी। तो होता क्या है कि देख सकते हैं कि ये है ग्रेन डिलीवरी सिस्टम। तो एक्चुअली क्या हुआ, ये जो पिजन था उसको ये सिखाना था कि रेड बटन को प्रेस करे एंड वो कैसे यहाँ पे रीइंफोर्समेंट क्या था, यहाँ पे रीइंफोर्समेंट था ये ग्रेन डिलीवरी सिस्टम। जब भी वो इसको प्रेस करता तो उसको ग्रेन्स मिलते थे खाने के लिए, चुगने के लिए। तो धीरे धीरे वो इसको लर्न कर लिया और शेप कर लिया। कैसे कर लिया आइए जानते हैं। वो किया उन्होंने सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन से। सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन जैसे कि मैं बता चुकी हूँ, वो सारे बिहेवियर्स जो कि टारगेट बिहेवियर के क्लोज हैं उनको रीइंफोर्स करना, एंड ये एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है of reinforcing the different behaviour until the ultimate behaviour is achieved is called the successive approximation. ये इसकी डेफिनेशन है। तो ये कैसे काम करता है, ये काम करता है ऑफकोर्स ऑन ऑपरेंट कंडीशनिंग, जो कि बी एफ स्किनर की दी हुई थ्योरी है, जिसमें कि he trained a subject to learn a behaviour by reinforcing the proper behaviour and discouraging the unwanted behaviour. मतलब अब जब वो बीक, बीक से बटन को प्रेस करेगा तब उसको ग्रेन मिलेगा और वो ग्रेन उसके लिए क्या होगा, एक रिवॉर्ड होगा, रीइंफोर्समेंट होगा कि बार बार वो उस रेड बटन को प्रेस करे। So the crucial aspect of this procedure was to only reward the new behavior that is closer to the target behavior. Means वो सारे बिहेवियर, जैसे कि अगर पिजन उसके पास जाने की कोशिश करता है या उसको देखता है या उसके इर्द गिर्द घूमता है, तो ये सब क्या होगा, टारगेट बिहेवियर से क्लोज, मतलब उसके क्लोजर जा रहा है प्रेस करने के लिए, तो ये सब टारगेट बिहेवियर के क्लोजर बिहेवियर हो गए, जो कि successive approximation हम कह सकते हैं। तो जैसे देख सकते हैं पिजन को कैसे ट्रेन किया, कैसे उसको रीइंफोर्स किया गया। रीइंफोर्स किया गया कि जैसे कि स्टेप वन, स्टेप वन में देख सकते हैं कि अगर pigeon turns toward the button, अगर वो उसकी तरफ मुड़ता है तो ये एक फर्स्ट स्टेप है, अप्रॉक्सीमेट सॉरी successive approximation का एक एग्जाम्पल है। Next is the step two, अगर पिजन जो है वॉक करता है टुवर्ड बटन, उसकी तरफ जाता है, स्टेप टू आप उसको तब रीइंफोर्स करेंगे, तब ग्रेन देंगे। नेक्स्ट is the step three, जब पिजन जो है रेज करता है its head to the height of the button, means अपने पंजों पे खड़े होके उस बटन को प्रेस करने की कोशिश करता है, तो this is another example जो कि टारगेट बिहेवियर के क्लोज है। And step four nine the pigeon जो है वाकई में उस बटन को टैप कर देता है, that is हमारा टारगेट बिहेवियर, तो तब हम उसको रीइंफोर्स करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है जिससे कि हम एक पिजन को या किसी भी एनिमल्स को हम ट्रेन कर सकते हैं। जैसे कि किसी भी चीज़ को रीइंफोर्स करने के लिए हमें रीइंफोर्सर की ज़रूरी होती है, तो कोई भी ऐसा बिहेवियर जो कि रिमोटली क्लोज है हमारे टारगेट बिहेवियर को, उसको रीइंफोर्स करेंगे। And reinforce the behaviour that is closer to the target behaviour and should not reinforce the previous behaviour. अब ऐसा नहीं है कि जो पिजन है बार बार बस उसकी तरफ देखता ही रहे, है ना, सब देखता ही रहेगा तो उसको वो प्रेस ही नहीं करेगा बटन को। तो हमें इस तरीके से शेप करना है कि और उसके क्लोजर जाए। And keep reinforcing that responses and behaviour that resembles to the target behaviour. और हमें साथ में उन सारे बिहेवियर्स को रीइंफोर्स करते रहना है जो टारगेट बिहेवियर के क्लोज हैं। By continuing and reinforcing the successive approximation until the target behaviour is achieved. और हमें कब तक करते रहना है ये successive approximation step by step, जब तक कि हमारा टारगेट बिहेवियर अचीव नहीं हो जाता है। एंड वंस जो टारगेट बिहेवियर अचीव हो जाता है तो हमें उसको कंटिन्यूसली रीइंफोर्स रखना चाहिए सो that final response हमें मिल सके। So that was about the कि कैसे पिजन को शेप किया गया और रीइंफोर्स किया गया। तो इसकी एप्लीकेशंस क्या है फ्रेंड्स? इसकी एप्लीकेशंस तो हमें डे टू डे लाइफ में रोज़ देखने को मिलती हैं। टीचर्स यूज़ करते हैं अपने स्टूडेंट्स को ट्रेन करने के लिए, स्पोर्ट्स में ट्रेन की जाती हैं बच्चों को, फुटबॉल, क्रिकेट, चेस, name any game, उस पर ट्रेन किया जाता है। So it is very common for the humans training as well as for the animal training. Dogs को ट्रेन किया जाता है इन आर्मी और military so that they can sense कि कहाँ पे बॉम्ब्स हैं, बॉम्ब स्क्वाड्स बनाते हैं, उसमें डॉग्स की टीम्स होती हैं, तो ये सब ट्रेन किया जाता है। And teaching a dog is very good example of the shaping, जहाँ हम डॉग्स को इवन वर्बल कमांड्स भी सिखा देते हैं एंड वो इजीली अंडरस्टैंड हो जाते हैं। अभी ऐसा नहीं है कि ये सब एक दिन में हो जाता है, नो, छोटे छोटे पपीज़ को लिया जाता है और डेली उनके साथ seconds, hours and days and months काम किया जाता है। आर्मी पर्सनल्स के साथ काम कर करते हैं, डॉग ट्रेनर्स काम करते हैं, डाइटिशियन, थेरेपिस्ट सब काम करते हैं, तब जाके उनको ट्रेन कर पाते हैं उन बिहेवियर्स के लिए जो वो चाहते हैं। एंड ये सब कुछ कैसे होता है? successive approximation की हेल्प से। So they need to be shaped toward the desired behaviour by successively rewarding the behaviour that response that resemble the target response. मतलब उनको धीरे धीरे करके ट्रेन किया जाता है by using the successive approximations and using the reinforcement. So friend, this was about the shaping. I hope आपको समझ में आया होगा शेपिंग एंड successive approximation का कॉन्सेप्ट। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, पसंद आती है, एजुकेटिव है, हेल्प कर सकती हैं आपके फ्रेंड्स को, तो प्लीज़ इसको शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.